हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हिंदी के best trik, यानी हिंदी के ग्रामर से आपके लिए मैं सर्वनाम लेकर आई हूँ, जो कि सर्वनाम किसे कहते हैं, सर्वनाम के भेद कितने होते हैं, निश्चयवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं, अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं किसे कहते हैं, ये मैं आपको बताऊंगी। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मेरा भी ये जो आपके लिए मैं लेकर आई हूँ वो है निश्चयवाचक सर्वनाम। क्या है? निश्चयवाचक सर्वनाम। ओके, इसका परिभाषा क्या होता है मैं आपको पूरे डिटेल्स में बता देती हूँ। के देख लेते हैं एक बार निश्चयवाचक सर्वनाम की परिभाषा। ठीक है, अगर आपको बोर्ड एग्जाम में अगर आपके आ जाए तो आप ऐसे ही बड़ा सा हेड राइटिंग डाल दीजिएगा हेडलाइन के साथ, निश्चयवाचक सर्वनाम, और यहाँ पे डाल दीजिएगा परिभाषा। ठीक है, अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम परिभाषा लिखना। जो सर्वनाम किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की ओर निश्चय पूर्वक संकेत करे वे निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। ठीक है, वे क्या होते हैं? निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। ठीक है, फिर से देख लेते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं। तो परिभाषा है, जो सर्वनाम किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की ओर निश्चय पूर्वक संकेत करे वे निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। ठीक है, अगर आप प्लीज मेरे वीडियो पे न्यू आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिए, कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है, अगर आप राइट करना चाहें तो इसे आप राइट भी कर सकते हैं। ये best trik है और ये परिभाषा बहुत ही गजब का है, कहीं मिलने वाला नहीं है आपको, इसलिए आप इसे राइट भी कर लीजिए, निश्चयवाचक सर्वनाम। ठीक है, परिभाषा है जो सर्वनाम किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की ओर निश्चय पूर्वक संकेत करे वे निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। उदाहरण है निश्चयवाचक सर्वनाम में उदाहरण आता है हमारा, यह जा रहा है। कौन? यह, यह जा रहा है। ठीक है, निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है यह जा रहा है। सो प्लीज एक बार और फिर से देख लेते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम परिभाषा। जो सर्वनाम किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की ओर निश्चय पूर्वक संकेत करे वे निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। उदाहरण है यह जा रहा है। प्लीज अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज रिक्वेस्ट है आपसे कि सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा प्लीज।